एलो फूवर्स मैं हूस राज़णी कीचिन में आप सभी के स्वागत करती है jeux आज मैं बनाने वाली हूं कच्छे आंम की चटनी लिए हूं कि Parliament के सबसे पहले हम आम को को चृण के काट लिये हैं पही इसमें नमक और हल्दी दे की अच्छे से मिला लेंगे नमक अपने स्वाद अनुसार ड़िय Torah आपके आम कितना खट्टे होते है उसके उसजम से डाले Ezra कि मैंने याय पर दो चममस डाली है दो टी स्पून हदी डल का अच्छे से मिला लिया है अब ही में कड़ाई ले लूँगी उसमें जो हो वाच फुरन फ्राई कर लूँगी मैंने खाली कड़ाई में इसको फ्राई किया है कि हलका इसको फ्राइब कर लेंगे जब तक इसके खुश्बू नहीं आ दिया तब तक इसको फ्राइब करेंगे अभी मैंने गड़ाय में सरसो तेल दे दिये दो टेबिल स्पूर अभी इसे में चार पाज सुखा मिर्च में डाल दूँगी नमक तीखा और मीथा आपने स्वात के अनुसर डाले मैं सुखा मिर्च को थोड़ी से जला दूँगी अचारिया चत्नी में जली हुई मीर्ची अच्छी लगती है तो मेरी मीर्ची जल जुगी है अभी मैं इसमें डाल दूँगी सरसो सरसो का अच्छी से फ्राई कर लूगी मेरी सरसो जो है फ्राइ हो चुकी है अब मैं इसमें डाल दूंगी गुर यह मैंने यहां पर खजुर का गुर लिया है आप चिनी भी उसकर सकते हैं इक का गुर भी उसकर सकते हैं अब मैंने 300 ग्राम के करीब गुर लिया है आपके आम कितना खटे होते उसके उपर यह निर्भर करेगा गुरु को हम अच्छे से वाल लेंगे गुरु को हमें थोड़ा सा थीन होने तक पकाना है तीन से चार मुनित इसको पकाए अब जो हमारे गुर है और पक चुकी है अब हम इसमें कच्छा आम जो है उसको डाल देंगे तो मैं सारे आम एक एकर के डाल देंगे इसमें आम को हम पकने देते हैं तब तक हम जो मेरा फ्राइ किया हुआ मसाल है इसको हम थोड़ा सा क्रश कर लेते हैं कि मैं हाथ से पहले कर रही हूं आप शिल पार्टे से भी कर सकते हैं मैं शिल पार्टे से थोड़ी से करके दिखाऊंगी कि मैंने पार्टा ले लिया है कि तब इससे में थोड़ी थोड़ी करके इसको पीछ लूँगी कि कि हमें इसको दर दर पिसना है पूरा पाउडर नहीं बनाना है इसलिए हम ऐसे कर रहे हैं कि तब मेरा मसाला जो है रेडी हो चुकी है चलते हैं हमारे आम के तरफ आम के आम में उबालाने तक इसको वेट करें अब उबाला चुकी है अब हम इसको इसका धकन लगा देंगे अधकन लगा कि इसको पकाएंगे पांच से साथ मिन तक वेट करें अब देखिए कितने अच्छे अच्छी कलर आई है गोल्डन कलर आई है बुड़ा अब मेरी आम जो है वो गल जुकी है देख सकते है इसमें इहा पर आप नमक और मीठा जो है टेस्ट कर लें मेरा तीखा थोड़त से कम थी इसलिए मैंने चिली फ्लेक सेट की एक टेबिस्पून यह आपके उपर है अब कितना तीखा खाते हैं और यह अब है मैं आपने फ्राइ किया हुआ मसाला डाल रही हूं अच्छे से मिला लूँगी पाच फ्रून की खुच्चबू बहुत अच्छे आती है खास करका चटनी अचार में देने से मेरी चटनी जो है बन गई है अब हम इसे डिशाउट कर लेते हैं हम एक कटोड़ी में ले लेते हैं कि देखिए कितनी सुंदर बढ़िया कलर आई है यह गुर्ट से मैंने बनाई है इसलिए इतना सुंदर कलर आई है आप लोग इसे चिनी से भी बना के खा सकते हैं अब हम इसके उपर थोड़ से फ्राइ किया हो मसाला और थोड़ी सी चिली फ्लेक्स डाल देंगे खाने के ट्राइम थोड़ी सी ब्लैक सॉल्ट काला नमक डाल के खाए बहुत अच्छी लगती है और इसी ए वीडियो टी बांगलाई देखा जोनों अमर उन्नों चैनल एगे देखते पानें राजरनिस लाइफस्टाइल एन ब्लॉक्स तो आज के लिए इतना ही मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो पर थेंक्यू कि मैं खाए लंगला ज deixा झाए बॉदंशाग Janeiro झाए भी जगयो ज